हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ेंगे सैंधव सभ्यता के बारे में। और ये वही क्वेश्चन होंगे जो विगत वर्षों में बीपीएससी के किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, इस समय मोहनजोदड़ो किस देश में है? तो मोहनजोदड़ो किस देश में, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा पाकिस्तान में। कहाँ पे है? पाकिस्तान में है। अब देखो यहाँ पे बताया गया है मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के दाहिने तट पर स्थित है। और मोहनजोदड़ो शब्द का मतलब क्या होता है? तो मृतकों का टीला होता है। मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? राखाल दास बनर्जी ने 1922 में खोज की थी। और किसके निर्देशन में की थी? तो ये जॉन मार्शल के निर्देशन में की थी। किसके निर्देशन में? जॉन मार्शल के निर्देशन में। और इस स्थल को विश्व का सबसे पुराना नियोजित और उत्कृष्ट शहर होने की मान्यता प्राप्त है। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। अब यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न कथनों में से कौन से कथन सही है? पहला ऑप्शन है हड़प्पा का उत्खनन 1921 में किया गया था। दूसरा कथन है वर्तमान में हड़प्पा पाकिस्तान में है। तीसरा कथन यहाँ पे है हड़प्पा व्यास नदी के किनारे था। चौथा कथन है हड़प्पा के उत्खननकर्ता आर डी बनर्जी थे। और पांचवा कथन यहाँ पे दिया गया है छत्र वाला ताम्ररथ हड़प्पा से मिला है। अब यहाँ पे पूछा गया है कौन कौन से कथन सही हैं। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन और दूसरा ऑप्शन बिल्कुल ही सही दिए गए हैं कि हड़प्पा का उत्खनन उन्नीस सौ इक्कीस में किया गया था और वर्तमान में हड़प्पा पाकिस्तान में है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए हैं, जैसे कि सन 1921 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक सर जॉन मार्शल के निर्देशन में राय बहादुर दयाराम साहनी ने सर्वप्रथम हड़प्पा स्थल का उत्खनन कराया। यह स्थल पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित मांटेगोमरी जिले में रावी नदी के बाएं तट पर अवस्थित है, जबकि राखाल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो स्थल के उत्खनन का कार्य वर्ष 1922 में कराया। महाराष्ट्र के दैमाबाद में हड़प्पा काल के छत्र वाला ताम्ररथ मिला है। अब यहाँ पे जो ताम्ररथ की बात हो रही थी कहाँ से मिला है? महाराष्ट्र के दैमाबाद से मिला है। और मोहनजोदड़ो की खोज किसने कराई थी? राखाल दास बनर्जी ने उन्नीस सौ बाईस में कराई थी। और हड़प्पा की खोज की थी दयाराम साहनी ने 1921 में।
अगला क्वेश्चन पूछा गया है, प्राक सैंधव काल के किस पुरा स्थल से हल द्वारा जुताई के प्रमाण प्राप्त हुए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं जुताई के अवशेष जो है। अब देखो यहाँ पे बताया गया है, कालीबंगा जो है राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में घग्गर नदी के बाएं किनारे पर स्थित यह सैंधव सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थल है। उन्नीस सौ बावन में अमलानंद घोष के निर्देशक में व्यापक पैमाने पर खुदाई की गई थी इसकी, और यहाँ से प्राप्त प्राक सैंधव काल की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि एक जुते हुए खेत की प्राप्ति है और इसमें आड़ी तिरछी जुताई की गई है। कैसी? आड़ी और तिरछी जुताई की गई है। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो कालीबंगा का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है काले रंग की चूड़ियाँ। क्या होता है? काले रंग की चूड़ियाँ इसका मतलब होता है। अब देखो यहाँ पे फिर से वही क्वेश्चन पूछ लिया गया है, निम्न में से किस हड़प्पन नगर में जुते हुए खेतों के निशान मिले हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा कालीबंगा में। कहाँ पे? कालीबंगा में जो है जुते हुए खेतों के निशान प्राप्त हुए हैं। अगला यहाँ पे पूछा गया है, हड़प्पी संस्कृति सैंधव संस्कृति के उपकरण किस धातु से निर्मित थे? तो सैंधव संस्कृति के जो उपकरण थे वह निर्मित थे ताम्र या फिर तांबा या फिर कांसा धातु के। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, आईआईटी खड़गपुर के अध्ययन दल की रिपोर्ट के अनुसार लगातार कितने वर्षों तक न के बराबर वर्षा का होना सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का कारण रहा था? तो इसका आंसर हो जाएगा लगातार 900 वर्षों तक क्या हुई थी, सिंधु घाटी सभ्यता में वर्षा नहीं हुई थी, जिसकी वजह से इसका पतन हो गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता की जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है वह यह थी कि यहाँ पे पक्की ईंटों से बने घर थे। कैसे थे? पक्की ईंटों से बनी इमारतें यहाँ पे थी। यही सबसे ज़्यादा विशेषता थी सिंधु घाटी सभ्यता की। और जो सिंधु घाटी सभ्यता थी यह एक प्रकार की शहरी सभ्यता थी। कैसी थी? शहरी सभ्यता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, सिंधु घाटी सभ्यता की प्रकृति कैसी थी? अभी हम लोगों ने पढ़ा था सिंधु घाटी सभ्यता जो शहरी या फिर नगरीय प्रकार की थी, तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, निम्न में से किस हड़प्पा कालीन स्थल से हल का टेराकोटा प्राप्त हुआ? जो हल का टेराकोटा है यह प्राप्त हुआ था बनावली से। कहाँ से प्राप्त हुआ था? बनावली से प्राप्त हुआ था। अब देखो यहाँ पे बताया गया है बनावली हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है। यहाँ से दो सांस्कृतिक अवस्थाओं के अवशेष मिले हैं, हड़प्पा पूर्व एवं हड़प्पा कालीन। इस स्थल की खुदाई उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर ईस्वी में रविंद्र सिंह बिष्ट के नेतृत्व में की गई। यहाँ दुर्ग तथा निचला नगर अलग अलग न होकर एक ही प्राचीर से घिरे थे। यहाँ से मिट्टी के बर्तन, गोलियाँ, मनके, तांबे के वर्णाग्र, हल की आकृति के खिलौने आदि मिले हैं। कौन कौन सी चीज़ें मिली हैं यहाँ के? मिट्टी के बर्तन यहाँ से मिले हैं, गोलियाँ, मनके, तांबे के वर्णाग्र और हल की आकृति के खिलौने, ये सारी चीज़ें मिली हैं बनावली से। और कहाँ पे यह? हरियाणा के हिसार जिले में है। इसकी खोज रविंद्र सिंह बिष्ट ने उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर ईस्वी में की थी। उसके बाद टेन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं थे? R D Banerjee, K N Dikshit, M S Vats या फिर वी ए स्मिथ। तो यहाँ जो वी ए स्मिथ है ये हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं थे। अब देखो यहाँ पे बताया गया है कि जो वी ए स्मिथ थे, वी ए स्मिथ विश्व इतिहासकार थे जिन्होंने भारत के इतिहास से संबंधित कई पुस्तकों की रचना की, जिसमें से the Oxford history of India, art of India, the early history of India प्रमुख है। इन सब के लेखक कौन है? वी ए। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह था? कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह था? तो इसका आंसर हो जाएगा लोथल। लोथल किसका बंदरगाह था? हड़प्पा का एक बंदरगाह था। अब देखो यहाँ पे लोथल के बारे में बताया गया है, लोथल नामक पूरा स्थल गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के किनारे पर सरगवाला गांव से दो किलोमीटर उत्तर में स्थित है। इसकी खोज जो है, इसकी खोज आर एस राव ने उन्नीस सौ चौवन में की थी। और यहाँ पे देखो इस स्थल के बारे में, लोथल के बारे में कई इंपॉर्टेंट फैक्ट बताए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे पहला नंबर दिया गया है, नाव के आकार की दो मोहरें तथा बंदरगाह, ये दोनों कहाँ पे थे? लोथल से प्राप्त हुए दोनों चीज़ें। लकड़ी कन्नागार, बैल, कुत्ता, खरगोश तथा चिड़िया की तांबे की मूर्तियाँ तथा मोहरें, युगल समाधान की प्राप्ति, जिसमें सिर पूर्व में तथा पैर पश्चिम में और वे करवट लिए हुए लेटे हैं। मनके बनाने वाले शिल्पियों की दुकानें, उत्तर अवस्था की एक अग्निवेदी और अन्न पीसने की चक्की, ये सारी चीज़ें जो मिली हैं, ये सारी चीज़ें मिली हैं लोथल से। कहाँ से? लोथल से। और लोथल कहाँ पे है? गुजरात के अहमदाबाद जिले में जो है भोगवा नदी के किनारे पर स्थित है। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखने हैं। अब देखो यहाँ पे पूछ लिया गया है वही क्वेश्चन कि जो है लोथल है किस नदी के निकट स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा भोगवा नदी के निकट। किसके निकट? भोगवा नदी के निकट। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है। तो जो उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली थी हड़प्पा में, वो थी धौलावीरा में। कहाँ पे थी? धौलावीरा में थी। अब देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट बताए गए हैं, जैसे कि धौलावीरा स्थल की खुदाई से एक विशाल सैंधवकालीन नगर के अवशेष और एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चला है। लोथल गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के किनारे स्थित है। यहाँ गोदीवाड़ा बंदरगाह के अतिरिक्त मृदभांड, तीन युग्मित समाधियां के उदाहरण मिले हैं। और कालीबंगा जो है राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले के घग्गर नदी के तट पर स्थित है। यहाँ से काले रंग की चूड़ियाँ, हवन कुंड, जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। और अगला पॉइंट यहाँ पे बताया गया है, देखो यहाँ पे आलमगीरपुर। आलमगीरपुर कहाँ पे है? यह पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में यमुना की सहायक जो नदी है हिंडन नदी, उसी के तट पर स्थित है। और यह हड़प्पा संस्कृति का पूर्वी स्थल है। यहाँ से मनके तथा मिट्टी के बर्तन मिले। क्या क्या चीज़ें मिली हैं यहाँ से? मनके और मिट्टी के बर्तन यहाँ से प्राप्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? तो मिट्टी के बर्तनों पर हुआ था लाल रंग का उपयोग। कैसा हुआ था? लाल रंग का उपयोग हुआ था। अब देखो यहाँ पे बताया गया है, हड़प्पा से प्राप्त मिट्टी के बर्तन सामान्यतः लाल रंग के हैं। हड़प्पा का पूरा स्थल पाकिस्तान के मॉन्टगोमरी जिले में रावी नदी के बाएं तट पर स्थित है। और हड़प्पा के ध्वंसावशेषों के विषय में सन 1826 ईस्वी में चार्ल्स मेसन ने सर्वप्रथम उल्लेख किया और सन 1921 में दयाराम साहनी ने मार्शल के निर्देशन में यहाँ उत्खनन कराया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग के अंतर्गत आती है? जो सिंधु सभ्यता थी यह आती है आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत। किसके अंतर्गत? आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आती है यह। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस देश के साथ हड़प्पनों का व्यापारिक संबंध था? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा मेसोपोटामिया के साथ। किसके साथ? मेसोपोटामिया के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, सिंधु घाटी के लोग थे, सिंधु घाटी के लोग कैसे थे? तो यह शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के थे। सिंधु घाटी के लोग शाकाहारी भी थे और मांसाहारी भी थे। अब देखो यहाँ पे बताया गया है, सिंधु सभ्यता के निवासी शाकाहारी और मांसाहारी दोनों थे। इनके भोज्य पदार्थ में गेहूं, जौ, मटर, तिल, सरसों, गाय, सुअर, बकरी का मांस आदि प्रमुख रूप से खाए जाते थे। उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है, चहुदड़ो हड़प्पा संस्कृति से संबंधित एक स्थल है जो स्थित है, जो कहाँ पे स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा चहुदड़ो जो है यह स्थित है सिंध में। कहाँ पे? सिंध में।